आटो मोबिल से रिलेटेड वीडियोज और कार से रिलेटेड कंपारिजन रिव्यूज वीडियोज के लिए हमारे चैनल SVGAR पोर्टल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल नोटिफिकेशन को अन करें तो चलिए वीडियो को शुरू करें नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल SVGAR पोर्टल में आज की वीडियो में में बात करने वाला हूं साउथ खूरियन आटो मोबिल मैनेफेक्टरर युंड़े की एंट्री लेवल हैजबैक युंड़े सेंट्रो एंड इंडियन आटो मोबिल मेनेफेक्टरर मारूती की एंट्री लेवल हैजबैक से लेरियो के बारे में तो दोनों का ही आज हम कंपैरेजन करके देखने वाला है युंड़े सेंट्रो का टॉप एंड वेरियंट मैनुल में एस्टा जिसकी प्राइजिंग जो है फाइब पॉइंट सेवेनिट लेक्स स्पेसिफिकेशन की तो युंड़े सेंट्रो में आपको 1.1 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल एंजिन देखने मिल जायागा जो की 1086 cc का एंड 68 bhp 5500 rpm पे जनरेट करता और साती साथ 99 nm का टॉर 4500 rpm पे बात कर लेता मारूती सिलेरियों की तो K10B एंजिन देखने मिल जाया वही 90 nm of torque 3500 nrpm पे जनरेट करता है बात करते दोनों में आपको कितने comfort and convenience के कीमत के हिसाब से features मिलते है तो दोनों में आपको power steering all four power windows और vanity mirror, rear seat, headrest, cup holder जो आपको front में देखने मिलेंगे वही rear AC vents जो आपको Hyundai center में देखने मिल जाएगा ना कि मारूती सिलेरियों में multifunction steering wheel दो foldable seats मिल जाएंगी वहीं बात करते हैं bottle holders की तो आपको दुनों में front as well as rear door में bottle holders देखने मिल जाएंगे voice control के साथ जो है Hyundai center में compatibility है वहीं मारती से लेरियों में ऐसा कोई भी feature नहीं है बात कर लेते हैं additional features की तो यहाँ पे Hyundai center में आपको front and rear door पे जो है map pocket देखने मिल जाएंगे एको कोटिंग technology है रेर पारसल ट्रे स्वच केंट स्वच केंट जोकी इनका dustbin आपको मिल लेगा and ticket holder जो है आपको front appillar में देखने मिलती है वहीं मारती से लेरियों में जो additional features है वो सिर्फ front seat pocket है जो है back में and passenger side में back pocket आपको देखने मिल जाएगे वहीं बात कर लेते है एर conditioner heater और keyless entry जो है आपको standard देखने मिलती है वही adjustable steering ship मारती से लेरों में देखने मिल जाएगा safety features की मैं बात करूँ तो आपको ABS जो है दोनों ABS दोनों में ही standard देखने मिलता है central locking power door locks child safety locks दोनों में ही आपको जो है two airbags देखने मिलेंगे driver airbag as well as passenger airbags वहीं बात कर लेते हैं हम लोग day night rear view mirror वो आपको सिर्फ Hyundai center में देखने मिलने वाला है passenger side rear view mirror दोनों में ही देखने मिलने वाले हैं बात कर लेते हैं parking sensors की तो यहाँ पे आपको rear में parking sensors देखने मिल जाएंगे दोनों में ही अब बात कर लेते हैं हम लोग कुछ advanced safety features की जो सिर्फ मारती से लेरों में देखने मि मिलते हैं वह है speed alert, speed sensing auto door lock, pretensioner and force limiter seatbelts and impact sensing auto door unlock तो इतने feature जो है आपको extra मिल जाते है Hyundai center में बात कर लेते हैं इनके infotainment system की तो इनकी से लेरों में बात करूं तो dual thin audio stereo system मिलता है वह है Hyundai center में आपको 17.64 cm की touchscreen audio video system with smartphone navigation Hyundai iBlue audio and remote application जो है आपको देखने मिल जाती है यानि touch screen जो है आपको देखने मिलेगी Hyundai center में चार speakers देखने मिलेंगे दोनों में ही USB, AUX, input and Bluetooth connectivity के साथ दोनों जो है compatible है वही भी देखते हैं touch screen है Hyundai center में जो की Android or Apple CarPlay, Apple CarPlay जो है देखने मिलता है और जिसकी compatibility है mirror link के साथ तो यहां थी बात infot system की तो चलिए वही बात कर लेते हैं हम लोग dimension and capacity की तो आप लोगों को जो है 3610 mm की length जो है Hyundai center में देखने मिलेगी 1645 mm की width, 1560 mm की height और 2400 mm की wheelbase वही बात कर लेते हैं हम लोग boot space की तो 235 liter के यहां पे आपको Hyundai center में boot space देखने मिलेगा और अब बात कर लेते हैं dimension and capacity मारुती से के ले रहे हैं तो 3695 mm की length, 1600 mm की width, 1560 mm की height, 2425 mm की wheelbase और 165 mm की ground clearance वहीं बात कर लेते हैं हम लोग इसके भी boot space की तो यहां पे भी आपको 235 liter का boot space देखने मिलेगा अब बात कर लेते हैं हम लोग इनके tire size की तो tire size जो है वो है 14 inch और यहीं बात कर लेते हैं दोनों के size की तो 165, 70, R14 दोनों में ही देखने मिलते हैं दोनों में यह आपको tubeless and radial tire देखने मिल जाएंगे अब बात कर लेते हैं कि इन में जो है difference क्या है तो यहां पे आपको 14 inch के steel rims देखने मिलते हैं Hyundai Centro में जी हां इसमें कोई भी variant में आपको alloy wheels देखने नहीं मिलते हैं सिर्फ 14 inch के steel wheels देखने मिलेंगे वहाई Maruti Celerio ZXI optional में आपको 14 inch के alloy wheels size देखने मिल जाएंगे तो चलिए आजाते है conclusion पर कि आपको इन दोनों cars में से कौन सी लेनी चाहिए बात करते conclusion की कि आपको दोनों cars में से कौन सी car लेना ज्यादा best रहेगा कौन सी features आपको कितने में मिल रहे हैं और यह features जो है इस pricing में best है कि नहीं तो मेरे हिसाब साब को Hyundai की central लेना चाहिए क्योंकि वहाँ पर आपको ज़्यादा features safety features भी यहाँ पर थोड़े बहुत आपको ज़्यादा ही मिल रहे हैं मारुती सिलेरियो से और वहीं इसकी अगर pricing की बात करो तो 30,000 रुपे ज़्यादा है as compared to Maruti Celerio और आपको एक touchscreen infotainment system मिल रहा है और Hyundai की after sales service भी काफी ज़्यादा अच्छी है as compared to Maruti Celerio तो अगर आप चाहते हैं कि एक tension free कार लें यानि after sales service भी अच्छी रहे हैं आपके साथ और Hyundai की में आपको काफी सारे अच्छे features के साथ जो है Hyundai Centro offer करती है वहीं बात कर लेते हैं Maruti Celerio कि तो आपको छोटा engine देखने मिलेगा जो कि कम performance देखा और जो है आपको इसमें कम features भी देखने मिलता है वहीं अगर आप थोड़ा बहुत जो है एंड बल नोटिफिकेशन को अन गरे तो चलिए मिलते है नेक्स वीडियो में अब तक के लिए stay safe एंड देखते रहे है एसवी कार पोर्टल कि अवार आपको अज़ रखने मिलते है कि अव्छबा पीडियो में अबले कि अवार आपको इसलिए वार्टल